तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 7 social science का question paper half yearly exam का। ये जो question paper है ये खगड़िया जोन जी का बिहार का है, ठीक है। और यहाँ पर जो हम लोग Half yearly का question paper देखेंगे 2023-24 का, ठीक है, मीन्स यही साल का question paper देखने वाले हैं। आप लोग लाइक कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब करना, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना। तो बिना टाइम वेस्ट किए आपका वीडियो को फटाक से स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो हम लोग का सबसे पहले सेक्शन ए आता है, सेक्शन ए में हम लोग का सबसे पहले आता है टिक दी करेक्ट ऑप्शन। तो यहाँ पर जो टिक दी करेक्ट ऑप्शन है वो टोटल चार मार्क्स का है, क्योंकि यहाँ पर चार क्वेश्चन है, राइट। नाउ हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर ए से। ए में बोल रहा है कि dash was the land gifted to temples. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन सी है, देव देना, ये आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर बी है, dash was the revenue minister of Akbar. Revenue minister जो था अकबर का कौन था? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ये वाला है, ठीक है, तोंदरमल, राजा तोंदरमल इसका करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन सी है वो बोल as the river enter the plain it twisted and turn forming large bend known as. No इसका जो करेक्ट आंसर है वो हम लोग का आ, ये हो जाएगा फोर, फोर नंबर वाला, मिएंडर, ये हम लोग का करेक्ट आंसर। नाउ हम लोग का यहाँ जो last tick the correct option का क्वेश्चन है वो बोला है the head of a state is dash and is appointed by the central government. Head of the state कौन होता है हम लोगों का सभी को पता है, सबसे आसान क्वेश्चन यही है, चीफ मिनिस्टर हम लोगों का हेड ऑफ द स्टेट होता है। ये हो गया हम लोगों का टिक दी करेक्ट ऑप्शन खत्म। अब हम लोग बढ़ते हैं फिल इन दी ब्लैंक्स की ओर, ये भी सेक्शन ए का ही एक हिस्सा है। ना यहाँ पर जो है हम लोग का दूसरा क्वेश्चन वो है फिल इन दी ब्लैंक्स। ये जो यहाँ पर टोटल सिर्फ तीन ही क्वेश्चन है, एक एक मार्क्स का एक क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जो हम लोग का सबसे पहला क्वेश्चन है वो है a person who make map is called. जो मैप बनाते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है कार्टोग्राफर। कार्टोग्राफर हम बोलते हैं जो मैप बनाता है। सिंपल क्वेश्चन था। यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर बी है, dash is the hard top layer of earth. सबसे टॉप मोस्ट और जो हार्ड लेयर है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको हम लोग बोलते हैं लिथोस्फीयर। ये हो जाएगा हम लोग का दूसरा का आंसर। तो यहाँ पर जो हम लोग का लास्ट क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स का, वो है dash is the first state in India to introduce the mid day meal scheme. So जो मिड डे मील स्कीम है वो गवर्नमेंट के द्वारा एक आ, स्कीम था जिससे आ, बच्चे लोग जो है स्कूल ज़्यादा आ सके। इसके बारे में आपने पढ़ा होगा, राइट। ये पढ़ोगे तो आगे क्लास नाइन में भी इसके इसके बारे में पढ़ोगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो हम लोगों का इसका आंसर हो जाएगा, जो सबसे पहला स्टेट था वो था हम लोग का तमिल नाडु। इन्होंने सबसे पहले मिड डे मील स्कीम को लॉन्च किया था। तो ये रहा हम लोग का बी का आंसर। यहाँ पर बी खत्म हो जाता है, सॉरी बी नहीं टू यहाँ पर खत्म हो जाता है, जो कि फिल इन द ब्लैंक्स था। अब हम लोग नेक्स्ट सेक्शन सेक्शन बी की ओर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नो यहाँ पर जो हम लोग का सेक्शन बी आ जाता है। सेक्शन बी में जो है टोटल बहुत क्वेश्चन है, बट हम लोग को जो है सिर्फ ग्यारह क्वेश्चन करना है और यहाँ पर एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का है। सो अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी आसान आसान क्वेश्चन है, तो हम लोग फटाक से स्टार्ट करते हैं। हम लोग सिर्फ कोई भी ग्यारह क्वेश्चन का आंसर करेंगे। तो यहाँ पर जो हम लोग का क्वेश्चन है वो है यहाँ पर थ्री नंबर। चलिए पहला हम लोग स्टार्ट करते हैं जो कि तीन मार्क्स है। What was the difficulties historian face in using manuscripts. तो हिस्टोरियन ने क्या क्या डिफिकल्टीज फेस की थी जब वो मैनुस्क्रिप्ट यूज़ कर रहे थे। तो चलिए हम लोग इसका आंसर देख लेते हैं। तो देखो ये रहा हम लोग का यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन जो था हम लोग का क्वेश्चन नंबर थ्री, उसका आंसर। तो यहाँ पर जो आंसर है the historians face several difficulties in using manuscript. So question था कि क्या क्या डिफिकल्टीज फेस की थी। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो हिस्टोरियंस थे बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्टी फेस किए थे मैनुस्क्रिप्ट को कॉपी करने। There was no printing press in those days so scribes copied manu manuscript by hands. तो यहाँ पर जो है उस समय में कोई प्रिंटिंग प्रेस नहीं होता था, राइट। तो जब उस समय मैनु मैन्यूस्क्रिप्ट को जब कॉपी किया जा रहा था उसको हाथ से ही लिखना पड़ता। सोचो कितना करोड़ों कॉपीज जो थे उसको हम लोग हाथ से लिखते थे, तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता था। स्क्राइब्स का यहाँ पर मतलब है जो कि डॉक्यूमेंट्स को कॉपी करते हैं, मतलब जो कि मैन्यूस्क्रिप्ट को कॉपी करके लिख रहे थे उसको हम लोग स्क्राइब्स कहेंगे। Now manuscript copying is not an easy job, एक कोई भी आसान जॉब ये नहीं है। And scribes copy manuscript, they also introduce small changes, word here and sentence there, क्योंकि कुछ कुछ वर्ड इधर उधर ख़राब हो जाता था, कुछ मिट जाता था, तो उसमें अपने से सुधार करके लिखना होता था। तो कहा जाए तो ओवरऑल यहाँ पर कंक्लूजन निकालें तो हिस्टोरियंस को बिल्कुल भी ईजी नहीं हुआ था मैन्यूस्क्रिप्ट को कॉपी करने में। तो इसका ये रहा आंसर, ये इसका आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग जल्दी से आगे बढ़ते हैं। ना यहाँ पर जो हम लोग का क्वेश्चन नंबर फोर है वो बोला है what was tripartite struggle, name the parties involve in this struggle. तो चलिए हम लोग इसका फटाक से आंसर देखते हैं। हाँ तो देखो इसका आंसर क्या है, जिसका आंसर है वो है the parties involve in the tripartite struggle were the rulers belonging to the Guj Gurjara, Pratihara, Rashtrakutas and Pala dynasties who fought for the control over Kannauj. यहाँ पर डबल एन होगा, शायद यही होना चाहिए स्पेलिंग, आप लोग देख लेना एक बार, क्योंकि यहाँ पर थ्री एम्पायर्स लड़ रहे थे कन्नौज को कंट्रोल करने के लिए, because there were three parties, party या फिर एम्पायर या फिर वहाँ का जो उस समय का अलग अलग राष्ट्र था। In this long drawn conflict historian often described it as tripartite struggle. Now यहाँ पर प्रतिहारा, राष्ट्रकूटास और हम लोग का पा, पाला डायनेस्टी, ये तीनों मिलके, ये तीनों डायनेस्टी या फिर एम्पायर जो थे आपस में लड़ रहे थे, किसके लिए, कन्नौज के लिए, ठीक है। कन्नौज में डबल एन होता है साइड, और यहाँ पर इसके लिए वो लोग लड़ रहे थे, इसलिए इसको ट्रिपेटाइट एक्ट, ये सॉरी ट्रिपेटाइट स्ट्रगल कहा गया। इसका यही आंसर होगा, ठीक है। एक बार मैं हटा देता हूँ, आप लोग देख लो इसका आंसर अच्छा से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं फटाक से। तो देखो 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 यहाँ पर जो हम लोग का क्वेश्चन नंबर कौन कौन कौन, यहाँ पर हम लोग का क्वेश्चन नंबर फाइव अभी हम लोग करेंगे, राइट। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वहाँ पर वो बोला कि who was Razia Sultana, why do you think she was remove from the throne. तो चलिए हम लोग इसका आंसर देखते जानेंगे कि राजिया सुल्ताना कौन थी और इसको कहाँ आखिर हटा दिया गया राजगद्दी से। ना देखो हम लोग इसका आंसर क्या होगा, यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर फाइव उसका आंसर है Razia Sultan was the first Muslim female ruler and also only emperor of Delhi. हम लोगों की जो राजिया सुल्तान, हम लोग की नहीं मतलब उस समय की जो राजिया सुल्तान थी वो जो थी पहली मुस्लिम फीमेल महारानी थी, कहाँ की, दिल्ली की थी, ठीक है। उस समय का जो मुगल एम्पायर था उसका जो सबसे पहली राजगद्दी संभालने वाली जो लड़की थी वो राजिया सुल्तान थी। इसका ये आंसर हो गया। जो हम लोग का दूसरा क्वेश्चन है कि उसको क्यों राजगद्दी से मीन्स थ्रोन से हटा दिया गया, उसका हम लोग आंसर देखते हैं। तो देखो ये रहा हम लोग का इसका आंसर। सो now इसका आंसर देखो यहाँ पर क्या है, Razia Sultan was remove from the throne in 1240 CE because people during the age were not comfortable having a queen as a ruler. तो वहाँ पर जो दिक्कत ये था उस समय जो लोग थे, क्योंकि पुराने ख्यालात के लोग थे, इसलिए वो लोग सोचते थे कि एक फीमेल हम लोग की महारानी कैसे हो सकती है, ऐसा उसको अच्छा नहीं लगता था, राइट। उस समय कहा जाता था सिर्फ राजा ही महाराज बनने के काबिल है, रानी नहीं। तो इसलिए उन लोगों को अच्छा नहीं लग रहा था राजा सुल्तान को रानी बनाना, इसलिए उन्होंने उन्हें रानी के राजगद्दी से हटा दिया, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक जो है ये बकवास है, इसके बारे में आप नहीं लिखना चाहो तो लिख सकते हो, ऐसा नहीं कि मैं आपको रोकूंगा। यहाँ पर जो हम लोग का जो मेन क्वेश्चन का आंसर था वो हम लोग को पहले ही मिल गया, हम लोग फालतू में क्यों अपना टाइम वेस्ट करें, एग्जाम में एक एक मिनट जो होता है वो कीमती होता है, तो हम लोग क्यों बर्बाद करें। सो अगर आप लोग लिखना चाहे तो यहाँ तक लिख सकते हो, फिलहाल जिसका हम लोग का आंसर था यहाँ तक में ही मिल गया। तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, चलिए बढ़ते हैं आगे। नाउ यहाँ पर जो हम लोग का क्वेश्चन नंबर सिक्स है वो बोला है कि who was the first Mughal emperor in India, whom did he defeated to become the emperor in 1526 CE। C यहाँ पर होगा, सी लिख लो आ, क्योंकि ये कॉमन एरा में हुआ था। तो इसका जो हम लोग आंसर है वो देखते हैं, चलिए देखते हैं इसका आंसर। हाँ तो देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स का यहाँ पर क्या आंसर, यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है उसका आंसर है, पूछा क्या था क्वेश्चन वो देखो। फर्स्ट जो हम लोग को क्वेश्चन पूछा था, दो क्वेश्चन था कि फर्स्ट मुगल एम्परर इंडिया का कौन था, तो Babur, Babur was the first Mughal emperor in India. No किसको हराया था, he defeated the Sultanate army in 1526 and ascended the throne. यहाँ पर सी लिख सकते हो, सी लिख दो, सी या फिर ए डी लिख सकते हो, ठीक है, दोनों में से कोई एक लिख दो। एंड असेंडेड द थ्रोन. तो यहाँ पर जो था बाबर ने जो था किसको हराया था, दूसरा, दूसरा क्वेश्चन जो था हम लोग का, सो सल्तनत आर्मी को हराया था। तो सल्तनत आर्मी जो था, जिसको नहीं पता है तो बता देते हैं कि इब्राहिम लोदी का जो आर्मी था उसको हम लोग सल्तनत आर्मी कहते थे। एंड जैसा कि आपको पता होगा कि बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था, तो यहाँ पर जनरली बोला जाए किसको हराया था, तो इब्राहिम लोदी को हराया था, ठीक है, जिसका आर्मी का जो नाम था उसका नाम था सल्तनत आर्मी, ठीक है। नहीं, ये क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर जो हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है मीन्स क्वेश्चन नंबर सेवन, वहाँ पर जरा नजर डालते हैं। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर सेवन है वो बोल रहा है कि what are the element of a Mughal Charbagh garden. तो चलो इसका आंसर देखते हैं। तो देखो इसका आंसर क्या है, the element of the Mughal Charbagh garden are the monument placed in the bagh, a central dome for the building, a gateway, use of sandstone, marble etcetera and a big courtyard. Courtyard means आंगन। तो यहाँ पर जो थे, यहाँ पर टोटल पाँच लिख दो, आपको मार्क्स मिल जाएगा। ये थे मुगल चारबाग गार्डन के कुछ एलिमेंट्स। तो ये हम लोग का इसका आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर फटाक से आगे बढ़ते हैं। तो चलो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एट बोल रहा है what do you mean by natural environment, which are the major component of the environment. तो यहाँ पर दो क्वेश्चन पूछा है फिर से, आ, आप नेचुरल इन्वायरमेंट से क्या समझते हैं और उनके मेजर कंपोनेंट कौन कौन है। तो चलिए इसका आंसर भी देखते हैं। ना यहाँ पर देखो क्वेश्चन नंबर एट का आंसर क्या है, ठीक है। ना हम लोग का जो सबसे पहला क्वेश्चन था वो था कि नेचुरल एनवायरनमेंट क्या होता है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो the natural environment consist of land, water, air, plants and animals. The four major component, याद है दो क्वेश्चन पूछा था major component. So the four major component of the environment include lithosphere, hydrosphere, atmosphere and the biosphere, corresponding to the rocks, water, air and the life respectively. इसका मतलब बताया कि क्या होता है लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर नहीं हाइड्रोस्फीयर, हाँ हाइड्रोस्फीयर। तो यहाँ पर जो था ये सबका मतलब हमको बताया, ठीक है। यहाँ पर हम लोग का क्वेश्चन नंबर एट समाप्त होता है। नेचुरल एनवायरनमेंट क्या था, नेचुरल एनवायरनमेंट कंसिस्ट करता है land, water, air, planets, तो प्लैनेट्स नहीं प्लांट्स एंड एनिमल्स। तो यहाँ पर फोर मेजर कंपोनेंट क्या क्या हो जाएगा, lithosphere, hydrosphere, atmosphere and biosphere. ये हम लोग का इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर फटाक से आगे बढ़ते हैं। ना यहाँ पर देखो हमने क्वेश्चन नंबर एट तक कर लिया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट तक हमने कर लिया। यहाँ पर नाइन छोड़ दो, टेन छोड़ दो, इलेवन क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। जिसका छोटा छोटा आंसर हो सकता है वो मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर इलेवन है वो क्या बोल रहा है, चलिए हम लोग देखते हैं और इसका आंसर भी ढूंढते हैं। तो यहाँ पर जो हम लोग का क्वेश्चन नंबर इलेवन है वो बोला है which Is the most important layer of the atmosphere, what do you think it is important, sorry why do you think it is important. तो यहाँ पर दो क्वेश्चन फिर से पूछा है आप लोग। सबसे पहले यहाँ पर बोला है कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट लेयर एटमॉस्फेयर का कौन सा होता है और क्यों आपको लगता है ये इंपॉर्टेंट है। तो काहे और क्यों पूछा है, तो चलिए हम लोग इसका आंसर देखते हैं काहे और क्यों का। नौ यहाँ पर जो हम लोग का क्वेश्चन नंबर इलेवन है उसका आंसर देखते हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि सबसे इंपॉर्टेंट लेयर एटमॉस्फेयर का कौन सा होता है, उसका आंसर हो जाएगा हम लोग का ट्रोपोस्फेयर। ट्रोपोस्फेयर हम लोग का सबसे इंपॉर्टेंट लेयर हो जाएगा। Now troposphere is regarded as the most important layer of the atmosphere. It is the lower most layer of the atmosphere and contain seventy five percent of all air in the atmosphere. No यहाँ पर जो ट्रोपोस्फेयर होता है हम लोग का सबसे लोअर मोस्ट लेयर होता है किसमें, एटमॉस्फेयर में। यहाँ एटमॉस्फेयर है, ठीक है, इसमें टोटल पाँच लेयर होगा और यहाँ पर जो सबसे लोअर मोस्ट लेयर होगा वही हम लोग का ट्रोपोस्फेयर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो दूसरा क्वेश्चन पूछा है, यहाँ पर एक और क्वेश्चन पूछा था आखिर क्यों आपको लगता है कि सबसे इंपॉर्टेंट लेयर है। तो यहाँ उसका आंसर देख लो, most clouds occur in this layer because ninety nine percent of water vapour is water vapour in the atmosphere is found here. तो यहाँ तक हम लोग का आंसर हो जाएगा। क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 99% परसेंट ऑफ वाटर वेपर एटमॉस्फेयर का यहीं पर पाया जाता है। ये अब यहाँ पर हो गया हम लोग का इसका आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ेंगे हम। ना यहाँ पर देखो हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व यहाँ पर करेंगे, ठीक है। ना यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व वो क्या पूछ रहा है, what are ocean currents. Ocean currents क्या होते हैं, name one warm current and one cold current. यहाँ पर फिर से दो क्वेश्चन पूछा है। सबसे पहले पूछा है ओशियन करंट क्या होते हैं, वन वार्म करंट और वन कोल्ड करंट के बारे में हम लोग को बताना है। तो चलिए हम लोग इसका आंसर देख लेते हैं। तो चलो हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर देखते हैं। बट क्वेश्चन का आंसर देखने से पहले गाइस मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, ये सब जो क्वेश्चन इसका आंसर ढूँढने में, उसे बनाने में, उसे आ, उसका इमेज जनरेट करने में और ये सब करने में हमें बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है, ठीक है। यहाँ पर एक क्वेश्चन नहीं होता है, बहुत सारे क्लासेस का हम लोग रोज़ वीडियो डालते हैं, तो यार मेहनत तो लगती है, ठीक है। एंड यहाँ पर मैं अकेला बनाता हूँ, एडिट करता हूँ, तो यार और भी ज़्यादा मेहनत लगती है। तो यार अभी आप सभी से यहाँ पर अभी जो देख रहे हैं इस वीडियो पर, अगर आप लोग देख रहे हो अभी तक बने हुए हैं तो बहुत बहुत थैंक यू. एंड अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार फटाक से कर लो, यार बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगता है इस टाइप की वीडियोस बनाने में, ठीक है। स्पेशली जब आप आंसर खोज के उसके ऊपर समझ के, अब देखो हमें तो सब कुछ का आंसर नहीं पता होता, यहाँ पर हिंदी इंग्लिश मैथ बायोलॉजी सब हम लोग डालते हैं, हम लोग सबको सबसे पहले समझना होता है, उसके बाद ही हम आपको समझा पाते हैं। तो यार मेहनत तो इसमें बहुत ही ज़्यादा लगती है। तो यार आपका भी फर्ज बनता है वीडियो के नीचे यार जो लाइक का बटन ठोक देना। आप लोग अगर एक लाइक करते हो यार हमें मोटिवेशन मिलता है कि आगे भी हम इस टाइप के वीडियोस ले आए। तो लाइक करना तो यार प्लीज़ से बनता है, लाइक कर दो। चैनल पे तो बहुत बार बोल चुका हूँ, अभी के अभी सब्सक्राइब हो सके आपने मेरे भाई लोगों ने ठोक दिया होगा, तो हम लोग इसका आंसर देखते हैं। नो यहाँ पर ओशियन करेंट्स क्या होते हैं? Ocean currents are the channels of water moving in a particular direction in the ocean. देखो सिंपल भाषा में कहा जाए तो ओशियन करेंट्स जो होते हैं वो एक डायरेक्शनल प्रेडिक्टेबल मूवमेंट होते हैं सी वाटर्स के, ठीक है, जो कि ग्रेविटी, विंड या फिर वाटर डेंसिटी की वजह से आता है। तो यहाँ पर जो ओशियन करेंट्स होते हैं वो जनरली दो टाइप्स के होते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हो लिखा warm currents and cold currents, warm ocean currents या फिर कोल्ड ओशन करेंट्स ये भी कह सकते हो। वहाँ पर दो एग्जांपल मांगा था, पर उससे पहले हम समझ लेते हैं वार्म ओशन करेंट्स और कोल्ड ओशन करेंट्स क्या होते हैं। वार्म ओशन करेंट्स वैसे मूवमेंट होते हैं सी वाटर्स के जो कि कोल्डर रीजन की ओर होते हैं, ठीक है, उल्टा है। और कोल्ड कोल्ड ओशन करेंट्स वैसे ओशन करेंट्स होते हैं जहाँ पर सी वाटर्स का जो मूवमेंट है वार्म वार्म एरिया की ओर हो रहा होता है, ठीक है, वार्म रीजन की ओर हो रहा होता है, उसको हम लोग कोल्ड ओशन करेंट्स कहेंगे। यहाँ पर दो एग्जाम्पल मांगा है तो वार्म करेंट्स का नॉर्थ अटलांटिक लिख सकते हो और कोल्ड करंट, ओशियन करेंट्स का लिख सकते हो, कैलिफोर्निया करंट, ठीक है। ये हम लोग का दो हो जाएगा, ये दो, बस एक एक एग्जाम्पल मंगाता तो यहाँ पर ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो जो होगा उसमें हम लोग इसके आगे का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में जो ज़्यादा लंबा नहीं हो जाए इसलिए यहाँ पर इसको एंड करते हैं। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक्स के साथ। यहाँ पर जो है जल्दी आ जाएगा वीडियो, चैनल पर बने रहना, ठीक है, सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक्स के साथ, मतलब इसके पार्ट के सेकंड पार्ट के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत एंड बाय बाय।